नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR. और ये है new Mahindra e alfa mini e rickshaw जो कि लेड एसिड बैटरी के साथ आता है और ये इसका रेड कलर है जो आप देख रहे हैं। mahindra e alfa mini को मोस्टली सवारी ढोने के लिए यूज किया जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इसकी On Road Price क्या है, इसमें फीचर्स क्या हैं, इसकी रेंज क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं इसके फ्रंट से स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक बड़ा सा शीशा जो है ग्लास देखने को मिल जाता है और इसमें आपको जो एक सिंगल वाइपर मिल जाता है और यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाते हैं दोनों साइड में, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और नीचे आपको रबड़ की ग्रिपिंग और यहाँ पर आपको जो है रिफ्लेक्शन के लिए स्ट्रिप दी गई है और यहाँ पर आपको e alfa mini का स्टिकर दिया गया है। और इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसकी जो सीट मेटल है वो भी काफ़ी हैवी मिल जाती है। और यहाँ पर आपको महिंद्रा का थ्री डी में लोगो और यहाँ पर आपको ब्लैकनेस मिल जाती है। और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प और इंडिकेटर भी आपको जो है हेलोजन में मिल जाते हैं जो कि येलो कलर के दिए गए हैं। और यहाँ पर इसके फ्रंट वाले टायर के साइज की बात करें तो चार पचास दस का यहाँ पर आपको टायर साइज मिल जाता है जो कि काफ़ी चौड़ा है। और telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन इसके फ्रंट में आपको मिल जाते हैं। और इसके फ्रंट में जो है ड्रम ब्रेक दी गई है और यहाँ पर आपको अच्छी खासी ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है। और इसके ऊपर की साइड में आपको जो है फुली बॉडी कवर दिया गया है और इसकी जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है जो कि वाटर प्रूफ यहाँ पर आपको मिल जाता है। और यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है थोड़े से हुक भी मिल जाते हैं पकड़ने के लिए। और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी और काफ़ी फिनिशिंग के साथ दी गई है। और इसके रियर में आपको नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है। स्टील व्हील रिम में यहाँ पर आपको मिल जाते हैं और सी एट कंपनी के टायर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। और इसके रियर में भी आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाती हैं। इसके रियर में दिए गए हैं लीफ स्प्रिंग जो कि लोकल भाषा में इसको कमानी भी बोलते हैं, जो कि लोडिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर और काफ़ी ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। और यहाँ पर आपको बैक लाइट, टेल लाइट और इंडिकेटर आपको हेलोजन में मिलते हैं और e alfa mini का स्टिकर और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट के लिए एक लाइट भी मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके जो है बम्पर को देख सकते हो जो कि सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से दिया गया है। और यहाँ से आप इसके बॉडी कवर को देख सकते हो। बीच की साइड में आपको जो एक ट्रांसपेरेंट पॉलीथिन जैसा यहाँ पर आपको मटेरियल देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा दिया गया है। अब दोस्तों इसके साइड की तरफ चलें तो अब बात करें इसकी मोटर पावर की, तो यहाँ से आप इसकी मोटर को देख सकते हो जो कि वाटर प्रूफ नहीं है, आपको पानी से इसको बचाना पड़ेगा, जो कि 1000 वाट की मोटर यहाँ पर आपको ब्रशलेस डीसी टाइप की मिल जाती है। इसकी जो हॉर्स पावर है वो टू एचपी की यहाँ पर आपको मिल जाती है इसकी मोटर में। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके अंदर के साइड की, तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी जो फिनिशिंग है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ दी गई है। और यहाँ पर आपको बैक रेस्ट के लिए सीट भी मिल जाती है और यहाँ पर इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट दी गई है। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है चार्जिंग का स्लॉट देखने को मिल जाता है और इसी में आप थोड़ा बहुत सामान कैरी करके रख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक टूल किट मिल जाती है और इसी में आपको और चार्जिंग का ऑप्शन है वो यहाँ पर आपको इसके कॉर्नर की साइड में देखने को मिलता है। इसमें आपको एक स्टेपनी भी देखने को मिल जाती है जो कि एक्स्ट्रा दी गई है।
और इसके नीचे की साइड में देखें तो यहाँ पर आपको एल्यूमिनियम की सीट मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी रहती है। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये रहता है कि इसमें आपको रस्टिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। और यहाँ पर आपको जो है सेकंड रो वाली सीट यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसकी जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसमें जो है काफ़ी हैवी मटेरियल जो है वो यूज किया गया है। इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी फॉर्म के साथ दी गई है। तो दोस्तों मैं आपको इसकी बैटरी को ओपन करके दिखा देता हूं। तो यहाँ से आप इसकी बैटरी को देख सकते हो जो कि सेकंड रो में यहाँ पर आपको मिल जाती है। इसमें आपको चार बैटरी मिल जाती हैं जो कि 12-12 वोल्ट की यहाँ पर आपको चार बैटरी दी गई है और चारों की जो पावर है वो 48 वोल्ट की मिल जाती है। और यहाँ से आप इसको जो ओपन भी कर सकते हो, इसमें चार फ्यूज मिल जाते हैं। तो जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं इसमें आपको चार फ्यूज मिल जाते हैं, तीन फ्यूज यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। और इस बैटरी को चार्ज करने के लिए तकरीबन सात से आठ घंटे का पूरा समय लगता है। और यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा स्विच भी मिल जाता है जिसमें आप कोई भी लाइट को कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको चौथा फ्यूज मिल जाता है। और एक बार चार्ज होने के बाद इसकी जो बैटरी की जो पावर है वो आपको 80 किलोमीटर की मिल जाती है। और इसकी जो कॉस्ट है वो पूरा चार्ज करने के लिए तकरीबन चार से पाँच यूनिट इसमें आपको खर्च हो जाते हैं। और इसके नीचे की साइड में देखें तो यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा सॉकेट मिल जाती है। अगर आप इसमें एफएम या कोई भी म्यूजिक सिस्टम लगाना चाहते हैं तो आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं इसके नीचे की साइड में। और यहाँ पर आपको जो है और ड्राइवर के लिए जो है सीट मिल जाती है, वो भी काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट दी गई है। और यहाँ से आप इसके डैशबोर्ड को देख सकते हो जो कि ब्लैक कलर का दिया गया है। यहाँ पर आपको जो है मेन हेडलाइट और यहाँ पर आपको वाइपर का स्विच देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको एक स्विच और मिल जाता है। और इसका जो डैशबोर्ड है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि ब्लैक कलर का है। यहाँ पर आपको जो है की पॉइंट मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है महिंद्रा का लोगो देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है। इसमें आपको हेडलाइट और लो बीम हाई बीम और इसी में आप जो है बैटरी के बोल्ट और यहाँ पर किलोमीटर की रीडिंग और बैटरी की चार्जिंग की रीडिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको महिंद्रा का लोगो देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है फ्रंट की ब्रेक देखने को मिलती है। और इसके राइट हैंड साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है इंडिकेटर का स्विच और नीचे आपको हॉर्न का स्विच मिलता है और यहाँ पर आपको लो बीम हाई बीम का स्विच मिल जाता है। और यहाँ पर आपको एक स्विच और मिल जाता है जिसमें आप फ्रंट की तरफ और रिवर्स की तरफ इसको चला सकते हैं। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है लो मोड, हाई मोड और मीडियम मोड मिल जाता है। अगर आप इसको लो मोड में चलाते हैं तो सत्रह की स्पीड मिलती है, मीडियम मोड में आपको 20 की स्पीड मिल जाती है। अगर आप इसको हाई मोड में चलाते हैं तो हाई मोड में आपको 27 के लगभग स्पीड मिल जाती है। और यहाँ पर आपको रियर का ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है और यहाँ पर आपको जो है ब्रेक का लीवर मिल जाता है। अगर आप इसको यहाँ से प्रेस करते हैं तो ये जो है ओपन और क्लोज हो जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके पावर और परफॉर्मेंस को लेकर। तो इसमें आपको एक किलोवाट की मोटर मिलती है और 48 वोल्ट की 120 एम्पियर के साथ आपको लीड एसिड की बैटरी मिलती है। इसकी बैटरी को पूरा चार्ज करने में लगभग सात से आठ घंटे का समय लगता है और इसकी बैटरी को चार्ज करने में जो यूनिट का जो खर्चा आता है वो लगभग चार से पाँच यूनिट का आ जाता है। आप इसको 35 से 40 रुपए का इसको फुल चार्ज करने में खर्चा आ जाता है। एक बार फुली चार्ज होने के बाद इसमें आपको 75 से 80 किलोमीटर की रेंज आसानी से मिल जाती है। अब हम बात करें इसके प्राइस की तो mahindra e alfa mini की लीड एसिड बैटरी के साथ ऑन रोड कीमत है एक लाख पिचासी हज़ार पाँच सौ रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है new DB enterprise Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। यहाँ से दोस्तों आप इसके शोरूम की डिटेल को देख सकते हो।